नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit और आप देख रहे हैं इंडियन app developer. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपकी कोई एप्लीकेशन है देन आपको किस टाइप की होस्टिंग लेनी चाहिए और मैं firebase hosting क्यों प्रेफर करता हूं आप लोगों को। ओके, तो इस चीज़ के बारे में डिटेल में आज चर्चा करेंगे, तो लास्ट तक वीडियो ज़रूर से देखिएगा। तो दोस्तों एक रियल लाइफ एग्जांपल के साथ समझते हैं। जैसे कि मान लो आपके घर पे शादी पड़ी है और आपको अपने गेस्ट के लिए खाने बनवाने हैं। ओके, खाने का प्रबंध करना है। देन आपने एक कैटरेस को पकड़ा और वो कैटरेस क्या बोलता है, वो ये बोलता है कि भाई देखिए वहाँ पे सबसे पहले तो आपको उसको स्टार्टिंग में पेमेंट देनी होती है। उसके बाद आपके पास सौ लोग आएंगे, पाँच सौ लोग आएंगे, एक हज़ार लोग आएंगे, कितने गेस्ट आएंगे आपको मालूम नहीं है, मान लो अंदाज़ा नहीं है आपको कितने भी गेस्ट आ सकते हैं। देन यहाँ पर अगर आपने सौ लोगों का खाना बनवा के रखा, अगर पाँच सौ लोग आ गए तो उधर दिक्कत, अगर पाँच सौ लोगों का खाना बनवा के रखा और सौ लोग ही आए देन वहाँ चार सौ लोगों का खाना वेस्ट जाएगा, तो ये प्रॉब्लम भी है। एंड दूसरी प्रॉब्लम ये भी हो सकती है कि भाई आपने हो सकता है अपना टोटल समझ लो दस अलग अलग डिश रखी है और दस डिश में से समझ लो पाँच डिश है जो कि लोग ज़्यादा खा रहे हैं और सब लोग वही खा रहे हैं, तो वो डिश की कमी हो जाएगी। देन यहाँ पे भी प्रॉब्लम है कि यार कमी हो गई, दूसरे लोगों को मिला नहीं है, दूसरे लोगों को मिला नहीं तो वो लोग यार अलग बोमा बोम करेंगे। एंड दूसरी तरफ जो पांच डिश जिसको कोई लोग नहीं खाए तो वो तो पूरा वेस्ट गया आपका, उधर आपके पैसे ऐसे भी बर्बाद गए। तो कितने सारे लोचे हैं यहाँ पे। वहीं पे अगर दूसरा एक कैटरेस आता है, वो क्या बोलता है कि भाई आपको स्टार्टिंग में पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं है, मतलब यहाँ पर आप उस कैटरेस को स्टार्टिंग में पेमेंट नहीं दोगे एक रुपये भी। एंड उसके बाद क्या बोल रहा है कि अगर आपके सौ सौ गेस्ट आते हैं, सौ गेस्ट तक मैं आपको फ्री में दूंगा, फ्री में फ्री में सौ गेस्ट तक दूंगा। एंड उसके बाद जब एक सौ एकवां गेस्ट खाएगा देन वहाँ से आपको पैसे लगेंगे। तो ये भी अच्छी बात हो गई यार। एंड तीसरी बात यह है कि आपको वो बोलता है कि आपको खाना बनवा के रखने की ज़रूरत नहीं है। आपके अगर पाँच सौ गेस्ट आते हैं, आप मुझे केवल प्लेट के हिसाब से पैसे दो। वो क्या बोलता है, मुझे केवल प्लेट के हिसाब से पैसे दो। अगर आपके पाँच सौ गेस्ट आते हैं तो पाँच सौ का पैसा दो, अगर आपके एक हज़ार आते हैं तो एक हज़ार का पैसा दो, अगर सौ आते हैं तो सौ तक तो फ्री है, अगर एक सौ एक का लोग खाते हैं तो एक लोग जो एक्स्ट्रा खाए हैं उसका पैसा दो। तो यहाँ पर आपको ज़रा भी टेंशन नहीं है, आप एक्स्ट्रा कोई भी खाना कोई बनवा के नहीं रख रहे हो, जितने लोग आएंगे उतने लोग का ही पैसा देना है आपको। तो ये भी बहुत अच्छी बात हो गई। इसके साथ ही वो कैटरेस ये बोलता है आपको कि भाई आपके पास दस दस डिश है, ठीक है, अच्छी बात है। अगर पांच डिश लोग ज़्यादा खा रहे हैं, लोग ज़्यादा खा रहे हैं तो कोई बात नहीं, आपको उसी का पैसा देना है। जो पांच डिश है वेस्ट हो रही है उसका पैसा भी नहीं दे रहे हैं। ओके, तो दूसरे केस में क्या हो रहा था, जो पांच डिश वेस्ट हो रही थी हमारी उसका पैसा हमको लग रहा था, एंड जो ज़्यादा खा रहे थे वो हमको कम पड़ रहा था, तो उधर अलग से बेइज्जती हो रही थी। लेकिन यहाँ पे यह है कि ये क्या बोल रहा है कैटरेस कि जो चाहे डिश, चाहे अगर एक डिश सब लोग खा रहे हैं तो एक डिश का ही पूरा पैसा मिले, पैसा लेंगे आपसे, एंड वो एक डिश कम नहीं पड़ेगी। ओके, यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है कि एक डिश इतना ही बन के रखेगा, पूरा भंडार पड़ा है, जिसको जितना चाहिए उतना खा लो। ओके, आपको प्लेट के हिसाब से पैसा लेगा। ठीक है, तो देखो दोनों में डिफरेंस समझे आपने, दोनों में डिफरेंस क्या है।
एक में आपका फ्री में सेटअप हो जा रहा है, मतलब फ्री में आपका काम हो रहा है, सौ लोगों तक तो आपको पैसा भी नहीं लग रहा है। अगर सौ लोग आते हैं, सौ लोग से कम आते हैं तो आपको पैसा भी नहीं लगेगा, उसके ज़्यादा आएंगे तो ही पैसा लगेगा। प्लेट के हिसाब से पैसा लग रहा है, अगर पाँच सौ लोग खाए तो पाँच सौ का पैसा दो, हज़ार खाए तो हज़ार का पैसा दो। ओके, यहाँ पर आपको डिश का टेंशन नहीं लेने का है कि भाई दस डिश है, जिसको जो खाना है वो खा लो, ठीक है, जितना जो खाए उसी का पैसा लगेगा, जो बाकी में वेस्ट हो रहा है उसका पैसा भी नहीं देना है आपको। तो कितना अच्छा है। तो सेम वही कॉन्सेप्ट यूज होता है यहाँ पर firebase में जो होता है एंड दूसरे जो hosting provider हैं, godaddy, बिगरॉक, होस्ट गेटर, वहाँ पे इन सारे जो दूसरे प्रोवाइडर्स हैं वो लोग क्या, उन लोगों के पास आपको जाके Hosting स्टोरेज खरीदना पड़ता है, बैंडविड्थ खरीदना पड़ता है, रैम कौन सी रहनी चाहिए, सीपीयू कौन सा रहना चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको खरीदनी बतानी पड़ती है। यहाँ पर आपको आपको अपना स्टार्टअप कर रहे हो, स्टार्ट कर रहे हो एप्लीकेशन, आपको मालूम नहीं रहता यार कितने यूजर्स आएंगे, कितना हमारा ट्रैफिक रहेगा, ये सारी चीज़ें आपको मालूम नहीं रहती है स्टार्टिंग में। ओके, स्टार्टिंग में क्या बाद में भी अगर मान लो आज आप सो रहे हो, रात भर में आपके पास अलग से नए समझ लो बीस हज़ार इंस्टॉल हो गए, दो हज़ार इंस्टॉल हो गए, ओके, आपने आपके मान लो कि अगर <laughs> रात को सोने से पहले आपके पाँच हज़ार इंस्टॉल है, और उठने उठने तक आपके दस हज़ार इंस्टॉल हो गए, ओके, पाँच हज़ार इंस्टॉल अगर रातों रात बढ़ गए तो वो जो ट्रैफिक रहेगा वो आपका server झेल नहीं पाएगा, जिससे कि जो नए यूजर आएंगे वो भाग जाएंगे, क्योंकि एप्लीकेशन जो लोड ही नहीं होगी, जब चलेगी नहीं तो मतलब क्या आएगा, वो तो ऐसे ही भाग जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ firebase से क्या होगा, अगर आपके पाँच हज़ार इंस्टॉल है, अगर आपके रात सुबह उठते ही अगर पचास हज़ार भी हो गए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि ये क्या होता है, ऑटोमेटिक स्केल हो जाता है, automatic scale up scale down हो जाता है। मतलब कि अगर आपको एक जी बी है तो एक जी बी यूज़ करो, अगर अचानक से आपको सौ जी बी की ज़रूरत पड़ गई तो सौ जी बी अवेलेबल है वहाँ पे, अवेलेबल है वहाँ पे, ऐसा नहीं कि अवेलेबल नहीं है, अपग्रेड करना पड़ेगा, कुछ करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक अवेलेबल है। तो सौ जी बी, एक जी बी से सौ जी बी फटाक से हो जाएगा। अगर फिर आपके यूजर नहीं है तो फिर ऐसा कम हो जाएगा, मतलब वो स्केल होता है और जितना यूज़ करोगे उसके हिसाब से पैसा देना पड़ता है। तो इसलिए मैं लोगों को प्रेफर करता हूँ कि भाई firebase hosting का यूज़ कीजिए, क्योंकि ये काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छे से सस्ते में भी काम हो जाता है। दूसरे जो प्रोवाइडर रहते हैं, अगर उन लोगों की V P S hosting, cloud hosting, ये सारी Hosting लो तो वहाँ पे आपको पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये पर मंथ पे करने होते हैं। ओके, एंड बहुत बहुत अगर कोई आ, सस्ती Hosting वालों से ले लोगे तो वहाँ पे पाँच सौ, छः सौ, सात सौ रुपये पे करने होते हैं महीने का। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे फ्री में सेटअप हो जाता है एंड आपको एक फ्री लिमिट मिलती है डेली की, वो फ्री लिमिट से ज़्यादा यूज करोगे तो ही आपको पैसे देने पड़ते हैं। अगर आप पूरी एप्लीकेशन आपके जीवन भर अगर फ्री लिमिट के अंदर ही है देन आपको पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे। वहीं दूसरी तरफ आपके यूजर हैं कि नहीं है उससे मतलब नहीं है, लेकिन उनको पैसे देने ही पड़ेंगे। ओके, दूसरी अगर प्रोवाइडर से लेते हो तो वहाँ पे आपको पैसे देने ही पड़ते। तो बस दोस्तों ये कुछ रीजंस थे जिसकी वजह से मैं आप लोगों को firebase hosting प्रेफर करता हूँ कि आप firebase hosting यूज कीजिए, firebase hosting पे एप्लीकेशन बनाइए। ओके, एंड मैं आपको बता दूं कि ये Hosting काफ़ी फास्ट भी है और इनकी ये गूगल के द्वारा है, गूगल का प्रोडक्ट है, तो आप समझ सकते हो कि गूगल का प्रोडक्ट अच्छा ही रहेगा। ओके, एंड दूसरी चीज़ ये कि ये फास्ट भी रहती है। इनका बोलना है कि अगर एक लाख यूज़र एक साथ वो यूज कर रहे हैं देन आपकी एप्लीकेशन में कोई भी लैकिंग वगैरह देखने को नहीं मिलेगी।
मतलब एक लाख लोग अगर एक साथ यूज कर रहे हैं तो भी कोई लैकिंग देखने को नहीं मिलेगी, मतलब एक लाख यूजर्स तक का ये झेल सकती है। ओके, तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको Firebase hosting एंड दूसरी जो होस्टिंग्स है उन दोनों के बारे में समझ में आ गया होगा अच्छे से। फिर भी आपका कोई सवाल है, सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं आप। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर अगले और भी इंटरेस्टिंग वीडियो में। धन्यवाद।